कार मैं विकास सर्मा फार्मिंग हिंदी एडवाइज चनल में आपका हार्दिक स्वागत है मेरे किसाम आज मैं आपको यह बताने वाला हूं कि जो अपने खेत के अंदर आने जाने का जो रास्ता होता है जिसमें अपने टेक्टर गाड़ी घोड़े वगरा जाते आते रहते ह बहाद ले जाते हैं या कुछ भी इस प्रेकनी के लिए जाते हैं टेक्टर वगरा तो वह आम रास्ता अपना खेत का रहता है में जाने जाने का तो वह खाली पड़ा रहता है तो मैंने ज्याज़तर किसानों को यह देखा है कि खेत के अंदर जितना भी स्वेस होता है यह खाली जगे होती है कॉस खाली जगे के अंदर वह पेड़ा लगा देता है यह कुछली लगा दिता है घर में काने के लिए मैंने किसान बाइओ जो आम रचता है वह आम रहता हर किसान के खाली रहता है कित्व बाइब civ नंबा धोरा बनाया तो यह मेरी जगह खाले पड़ी ती 1200 स्कार फूट लंबी थी लंबा रास्ता था मेरा तो इसके अंदर मैंने आकुछ आलू लगा दिये और कुछ लसन लगा दिये वह भी जेविक और 130 और मेरा तो यह मेरा किसान वाई यह यह मेरी मेरी लशन की पिसल और यह लंबा कोड़ेश्क शुच्कवाटी यह दोर सब रो गए और अलू की पिसल हो गई सट और जेविक और यह आलू बिलकुसी स्विस्त है और परतिसात और्गनिक और जेविक मेरे यह लसन हो गए और आलू और लसन का मैं आराम से बारे मेने तक मैं आराम से शेवन करूंगा और मेरे भरपूर गर के लिए यह आलू और लसन उपयुगत है तो मेरे किसाम बढ़िए अगर आपके आज tentang नाज के पास अगर आपके पास इस फैस जगह हो तो आप इसके अंदर यह रास्ते के अंदर आलू और लशन नाराम लगा सकते हो और अब आप ऍली आपन पनाना चाहो तो इस पसल भी नुकसान नहीं पहुचाएगा मेरे किसान बाइयों यह मेरे टेक्टर ला रहा है और यह टेक्टर इस मेरे लसन की और आलू की पसल को कुछ भी नुक्सान ने कोशा रहा है और यह मेरे मैंने यह जो रास्ते का उप्योग में लिए जमीन वह बहुत ही लाब दाइक है मैंने मेरे हर खेट के कौने को काम में ले रखा है किसी भी चीज को मेरे किसान भाईयों आपके पास जगे कुछ खाली पड़ी है तो उसके अंदर कुछ न खुछ लगा दो पसल चाहिए वह सबजी हो चाहिए पीड़ पड़ो हो चाहिए वह आलू हो चाहिए यह यह लसन हो यह एकुछ भी हो हाली जगे खेट के अंदर मत तो इससे आपको अधिक फाइदा होगा दन्यवाद मेरे किसान भाईयों अगला वीडियो फिर में आपके लिए लिए लिक रहा हूँगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो मेरे किसान भाईयों इसको लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले